Hello bankers, reserve bank of India की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट है और ये अपडेट है डी सिप के रिगार्डिंग, यानी domestic systematically important bank. So अभी भी इस साल भी reserve bank of India ने तीन ही बैंकों को डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट bank की सूची में रखा है, यानी डी सिप की सूची में रखा है, जिसमें state bank of India, HDFC bank और आईसीआईसीआई bank शामिल है। Reserve bank of India ने भी हाल ही में एक नया अपडेशन दिया है और वो नया अपडेशन है RBI reshuffle classification of domestic systematically important bank, SBI HDFC move to higher bucket, यानी जो स्टेट bank ऑफ इंडिया है और जो एचडीएफसी bank है इनको एक बकेट ऊपर शिफ्ट कर दिया गया है, जबकि आईसीआईसीआई bank को सेम बकेट में रखा गया है। डी सिप का concept too big to fail के ऊपर काम करता है, यानी जो bank जितना बड़ा होगा उसके रिस्क में जाने के चांसेस उतने ही ज्यादा होते हैं। सो इन बैंकों को उतना ही रिस्क से बचने के लिए एक्स्ट्रा बफर रखना होता है। जैसे कि अगर हम देखें तो अब जो reserve bank of India ने नया डी सिप जारी किया है उसमें स्टेट bank ऑफ इंडिया को बकेट फोर में रख दिया है। किसमें रख दिया है दोस्तों? बकेट फोर में, बकेट फोर में रख दिया है। और बकेट फोर में आने के कारण अब स्टेट bank ऑफ इंडिया को additional common equity tier one requirement as a percentage of risk weighted assets यानी आरडब्ल्यूए 0.80% रखना होगा। वहीं एचडीएफसी bank फर्स्ट बकेट से सेकंड बकेट में आ गया है और इन्हें 0.40% का बफर रखना होगा, जबकि आईसीआईसीआई bank को सेम कंडीशन में ही रहना है, यानी 0.20% का बफर ही रखना है। और डी सिप जो अनाउंस किया गया है reserve bank of India के द्वारा, sbi और एचडीएफसी bank को जो नए बकेट में लाया गया है इन्हें मेंटेन करना होगा 1 अप्रैल 2025 से। तो ये है लेटेस्ट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग डी सिप और reserve bank of India.